नमस्कार प्रिय वृश्चिक राशि वाले, शायद आपकी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती यही होती है कि आप सोचते हो कि जीवन में कुछ मैं अपना करूं या कुछ बड़ा करूं, मतलब स्वतंत्र हो करके अपने लाइफ में कुछ ऐसा करूं कि दुनिया जो है मुझे देखे। और शायद आपकी लाइफ की सबसे बड़ी गलती भी यही होती है, क्योंकि उसके बाद क्या होता है, क्योंकि दुनिया में जितने भी लोग हैं सब यही चाहते हैं कि मैं इसे बेवकूफ़ बनाता रहूं, ये ज़िंदगी भर मेरे अंडर काम करते रहे, मेरे अनुसरण पे ये काम करे, मेरे अधीन रह करके मेरी हर चीज़ों को ये माने और जो भी चीज़ें हैं कमा कमा करके मुझे दे या फिर जो है मेरे लिए ही करे। और यहीं पे पूरी दुनिया आपकी दुश्मन बन जाती है, क्योंकि आपकी सबसे बड़ी गलती यही होती है कि आप अपना करना चाहते हो। और इसी समय से जिंदगी पलटना भी चालू हो जाता है, क्योंकि जब वृश्चिक राशि वाले या लग्न वाले जब आप अपना सोचने लगते हो ना, तब चारों तरफ से एक ही आवाज आती है, ओहो अपना सोच रहा है, घमंड हो गया इसे, अच्छा इसको किसी के अंडर में नहीं रहना है, ये तो प्रधानमंत्री बन गया है, अरे कुछ नहीं कर पाएगा, देख लेता हूं कैसे क्या करेगा, क्योंकि आप तो जीवन भर दूसरे के अंडर में रह के काम करना चाहते हो। तो इसी चीजों में लोग आपको अहंकारी, स्वतंत्र प्रिय और ज्यादा किसी के अधीन नहीं रहने वाला बना देता है। लेकिन उन लोगों को ये बात बिल्कुल नहीं पता होता कि आप भले ही वृश्चिक राशि या वृश्चिक लगन के लोग हो, लेकिन अगर आपको प्यार से, रिस्पेक्ट से हर चीज कह दिया जाए तो पैसे और काम क्या चीज है, आप तो जान भी दे दोगे। लेकिन लोगों की समझ समझ की फर्क होती है। इसीलिए मैं भी यही बात बोलूंगा, करना है तो अपने लाइफ में कुछ करो, ज्यादा दूसरे के अंडर में रहोगे तो जिंदगी भर भीख मांगना पड़ सकता है, वृश्चिक राशि के लड़की हो या लड़का हो। नमस्कार प्रिय वृश्चिक राशि वाले, स्वागत करता हूं आज के मेरे बहुत ही खास कार्यक्रम में। और आज मैं बताऊंगा कि 45 दिनों के लिए संसार का कोई भी ताकत तुम्हारा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता है। जी हाँ प्रिय वृश्चिक राशि वाले, ये जो वीडियो है चंद्र राशि पे आधारित है, आप इसे चंद्र राशि के अनुसार देखिएगा, चाहे तो लग्न के अनुसार या नाम के अनुसार भी देख सकते हैं। देखिए हो क्या रहा है वृश्चिक राशि वाले कि काफी समय से आपके लगन के ऊपर शनि की दृष्टि पड़ी हुई है और शनि की दृष्टि पड़ने के कारण लगभग एक से डेढ़ साल की स्थिति में आप बहुत परेशान चल रहे हो। अब आप सोचोगे कि परेशानी क्यों है, क्योंकि वर्तमान समय में आपके लगन के ऊपर शनि की और राहु की दृष्टि पड़ रही है। शनि की दसवीं, राहु की नौवीं। इन दिनों क्या हो रहा है कि आपके ऊपर मानसिक तनाव या मानसिक प्रेशर बहुत है। कोई जॉब का इंटरव्यू हो, नए व्यापार को लेकर के कुछ कोशिश करना हो, नहीं हो पा रहा है।
आपके, आपको संतान पक्ष की तरफ से चिंता है, मातृ और पितृ पक्ष की तरफ से परेशानियां हैं, कुछ हद तक दाम्पत्य जीवन को लेकर डिस्टरबेंस है, और इसके अलावा जो है मेहनत करने के बाद भी इनकम की स्थिति उस लेवल की नहीं हो पा रही है जिस लेवल का होना चाहिए। साथ में आप काफ़ी कोशिश कर रहे हो कि किसी तरह कोई प्रॉपर्टी या संपत्ति ले लूं, आप कोशिश बहुत कर रहे हो किसी तरह वीजा, पासपोर्ट या विदेश जाने का कुछ साधन बन जाए, नहीं हो पा रहा है। साथ में जिनका प्रथम विवाह तो विवाह ही सही, जिनका सेकंड विवाह भी डिस्टर्ब था, वो भी सोच रहे हैं कि किसी तरह ठीक हो जाए या द्वितीय विवाह का चांस बन जाए। और लव लाइफ की तो धज्जियां उड़ी हुई है, जिस तरीके से पिस्टल से गोली मारने से धज्जियां नहीं उड़ जाती है किसी चीज़ों का, लव लाइफ की तो ये कंडीशन बनी बैठी है। और जहां तक स्वास्थ्य की बात करूं तो थोड़ा सा सर दर्द, हृदय की समस्या, हेयर फॉल और पेट की समस्या तो भर भर के परेशानियां आपको उत्पन्न कर रहा है। लेकिन ये जो वीडियो है ना, भले ही बहुत शॉर्ट टाइम का है, सिर्फ 45 दिनों के लिए है, लेकिन ये 45 दिनों में कुछ बहुत बड़ा होने वाला है। क्या बड़ा होने वाला है बताता हूं। वृश्चिक राशि वाले देखो हो क्या रहा है। आपके चतुर्थ भाव में शनि, पंचम भाव में राहु और सप्तम भाव में बृहस्पति है। निश्चित तौर पे बृहस्पति आपके लग्न को देख रहे हैं, मैं ये नहीं बोलता कि नहीं है। शनि भी आपके लग्न को देख रहे हैं, लेकिन शनि दो नुकसान दे रहा है। पहला, तीसरे भाव पे नीच दृष्टि आपको कर्जदार बना रहा है। दूसरा, कर्म क्षेत्र पे सूर्य की राशि पे इनकी दृष्टि व्यवसायिक क्षेत्र में बहुत से मतभेद या नए बिजनेस को डिस्टर्ब कर रहा है। तीसरा, दसवें भाव पे लग्न भाव पे दृष्टि आपके जीवन में जो है बदनामी और अस्थिरता पैदा कर रहा है। लेकिन अब कुछ बड़ा हो रहा है। हो क्या रहा है कि 12 जुलाई को मंगल जो है छह बज के उनसठ मिनट से लेकर के 26 अगस्त तक मेष राशि, जो इनकी स्वयं की राशि है, इसको छोड़ करके सप्तम भाव वृषभ राशि में विराजमान हो रहे हैं। और आप सोचेंगे ये कौन से बड़ी बात है। बड़ी बात इसलिए है कि जैसे ही मंगल बृहस्पति के साथ विराजमान होंगे तो सबसे पहला ये क्या आप करेंगे, लग्नपति योग बना देंगे, यानी लग्न भाव को देखेंगे। दूसरा, मंगल की चौथी दृष्टि कर्म क्षेत्र पे जाएगा जहां शनि की दृष्टि है। मंगल की सातवीं दृष्टि लग्न भाव पे आपके मस्तिष्क पे आएगा जहां शनि की दृष्टि है। और लग्नि मंगल का आठवां दृष्टि आपके द्वितीय भाव में आएगा जो धन का भाव होता है, और मंगल स्वयं आपके राशि के मालिक हैं। तो प्रिय वृश्चिक राशि वाले, जैसे ही मंगल और बृहस्पति की युति होगी, मंगल का बल बढ़ जाएगा, क्योंकि मंगल का बृहस्पति के साथ मित्रवत संबंध होता है। और 12 जुलाई से लेकर के 26 अगस्त तक आपको इतना ताकत मिलेगा कि कोई आपका कुछ नहीं कर सकता। जैसे ही मंगल सप्तम भाव में आएगा, सबसे पहला आपके जीवन में बृहस्पति जो वक्री चल रहा है इसके प्रभाव को और कम करेगा और आपके बल को बढ़ाएगा। सबसे पहले आपके पार्टनरशिपिंग के व्यवसाय को यह ठीक करेगा, आपके वैवाहिक जीवन में यह सुधार लाने का कोशिश करेगा। आपको अपनी प्रॉपर्टी या संपत्ति के लिए लोन नहीं मिल रहा है, आप एलिजिबल नहीं हो, वो मिलना चालू हो जाएगा। गुप्त शत्रुओं से आपकी रक्षा करना चालू कर देगा। और कर्म क्षेत्र में जो जो आपके खिलाफ बात कर रहा है, आपके कैरेक्टर को लेकर गलत बात कर रहा है, आपके कर्म क्षेत्र के अपनी आपके काम को लेकर गलत बात कर रहा है, ये सभी के होश ठिकाने लग जाएंगे और आपके कर्म क्षेत्र में आपकी तूती बोलने लगेगी। कर्म क्षेत्र पे मंगल का उच्चस्थ दृष्टि काल पुरुष के कुंडली में आपके जीवन में नई नौकरी और व्यवसाय के लिए बहुत बेहतर ऑप्शन देना चालू कर देगा। यह पिता से तालमेल ठीक कर देगा, ये आपके जीवन में जो है साझा व्यापार को बढ़ाना चालू कर देगा। यह आपके नए नौकरी व्यवसाय में जो लोगों को काफी समय से घर बैठे हुए थे उसमें तरक्की का अवसर दे देगा। बिजनेस को एक्सटेंड करना चालू कर देगा। प्रशासनिक क्षेत्र में है तो बड़े पद के साथ, और पॉलिटिक्स के क्षेत्र में है तो कोई अच्छे चेयरमैन या मंत्रालय पद की प्राप्ति करा सकता है। आपको पता है वृश्चिक राशि और मेष राशि और कर्क राशि के लोग सबसे बड़े ज्यादा पॉलिटिशियन में होते हैं, पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स में जाते हैं, समझ गए। इसके अलावा वृश्चिक राशि वाले जब लग्न भाव पे इनकी दृष्टि पड़ेगी तो आप इतना तनाव और इतनी परेशानी में हैं, इतनी नकारात्मकता आपके जीवन में चल रही है, इतने गलत बातें लोग बोल रहे हैं, अब आप इससे बाहर निकलोगे। आपको पेट की समस्या भी परेशान कर रहा है, तनाव, हेयर फॉल, हृदय से रिलेटेड इन सभी सब प्रकार की समस्या आपको परेशान कर रही हैं। इन सभी चीजों में सुधार के योग आपके जीवन में करना चालू कर देगा। इसके अलावा वृश्चिक राशि वाले जब लग्न भाव पे दृष्टि पड़ेगा तो आपका खोया हुआ मान सम्मान इज्जत मिलेगा वापस। हर क्षेत्र के लिए सफलताएं मिलने लगेंगी। विदेश जाने के लिए विदेशों से रिलेटेड आपके रिलेशनशिप ठीक होने चालू हो जाएंगे, यात्राएं आपकी लाभकारी होनी चालू हो जाएंगी। और आस पड़ोस या आपके अंडर में जो लोग काम करते हैं जिसके आपके सामने चार रुपए की हैसियत नहीं है, वो आपकी औकात जो दिखा रहे हैं शनि के कारण, तो उन लोगों से आपके तालमेल ठीक हो जाएंगे। और खुद की संपत्ति प्रॉपर्टी में विवाद या खुद आपकी माता जो है आपके खिलाफ बात कर रही है तो आपकी माता आपके सपोर्ट में आकर के बात करना चालू कर देगा वृश्चिक राशि वाले।
इसके अलावा वृश्चिक राशि वाले चतुर्थ भाव का मजबूत होने से कुछ स्थितियों में आप अपने घर से दूर थे, घर के पास ट्रांसफर पोस्टिंग की कोशिश कर रहे थे, नहीं हो पा रहा था, वो होना चालू हो जाएगा। इसके अलावा द्वितीय विवाह या प्रथम विवाह को लेकर ढंग के रिश्ते आपके जीवन में आने चालू हो जाएंगे, पैतृक संपत्ति का लाभ मिलेगा, सोसाइटी में आपके इज्जत बढ़ने चालू हो जाएंगे और जैसा कि मैंने बताया आपके नौकर चाकर आपका इज्जत करना चालू कर देगा और परिवार के लोग आपकी इज्जत करना चालू कर देंगे। डिसीजन कुछ गलत होने के कारण या कुछ बड़ा काम करने के चक्कर में पैसे दूर दूर तक नजर नहीं आ रहे थे और जैसे ही मंगल ये 45 दिनों के लिए सप्तम भाव में बैठ के धन भाव पे अष्टम दृष्टि डालेगा ना, इतिहास बदल के रख देगा। आपके जहां भी पैसे फंसे वो निकलना चालू हो जाएंगे। मनी सेविंग के लिए आपका जीवन ठीक होना चालू हो जाएगा। कोई मूल्यवान या महंगी वस्तुएं परचेज करनी है जैसे वाहन या संपत्ति या कुछ गोल्ड ज्वेलरी वगैरह, ये सभी चीजें ठीक होनी चालू हो जाएंगी। अगर आपको कोई प्रॉपर्टी वगैरह या कोई भी चीज गोल्ड ज्वेलरी वगैरह, होम लोन वगैरह में अगर पड़ा हुआ है, माफ करेंगे, होम लोन है या गोल्ड ज्वेलरी का लोन है या पर्सनल लोन है, वो खत्म होना चालू हो जाएगा। मतलब वो वस्तुएं आपको वापस प्राप्त होने की स्थितियां बननी चालू हो जाएंगी। ससुराल पक्ष से भी ये पहली बार आपके तालमेल को कुछ हद तक बेहतर बनाएगा, मेंटल पीस मिलेगा। कुछ लोगों की आपकी बातें खराब लग रही हैं इन दिनों, उसमें सुधार की स्थिति को ठीक करना चालू करेगा। और इसके अलावा जो है सबसे बड़ी बात आपके जीवन में यहाँ पे एक चीज ये है कि आप काफी समय से नौकरी व्यवसाय में इंक्रीमेंट के साथ बदलाव करना चाह रहे थे, वह बदलाव होना चालू हो जाएगा। ना चाह करके आपके और आपके जीवन साथी में आर्ग्यूमेंट था, एक ही घर में अलग अलग रहने की स्थिति बनी हुई थी, उसमें सुधार हो जाएगा। द्वितीय संतान और प्रथम संतान को लेकर इतना ज्यादा परेशानी हुआ पड़ा है, करियर को लेके, फ्यूचर को लेकर के, या उसके खुद के पढ़ाई को लेकर के, या फॉरेन में एडमिशन को लेकर के, इन सभी प्रकार की समस्याओं से बचाव करेगा। आपके संतान कुछ गलत लोगों से मित्रवत संबंध कर रहे हैं, या गलत लोगों से लव अफेयर करके बैठे हुए हैं, या आपके संतान जो है आपके खिलाफ बात कर रहे थे, इसमें बेहतर सुधार के योग बनने चालू हो जाएंगे। जिनके संतान कंसीव नहीं हो रही थी उसमें बेहतर सुधार होना चालू हो जाएगा। लोन और कर्ज की समाप्ति करने के बाद अगर आप किसी गलत रिश्ते में बहुत ज्यादा अपव्यय या अपव्यय कर रहे हैं, अपयश या अपव्यय कर रहे हैं, उसमें सुधार की स्थिति को करेगा। मतलब आपकी गलतियों को भी ये बहुत अच्छा सुधार करने वाला रहेगा वृश्चिक राशि वाले। इसीलिए वृश्चिक राशि वाले ये सामान्य परिवर्तन नहीं है, 45 दिनों में आपके बहुत सारे दुख खत्म होने वाले हैं। फिर भी इसके प्रभाव को बेहतर बनाने के लिए आपको हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए और शिव चालीसा का पाठ हमेशा करना चाहिए। तो प्रिय वृश्चिक राशि वाले, आखिर क्यों 45 दिनों के लिए संसार का कोई भी ताकत आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, इस महत्वपूर्ण कार्यक्रम में मैंने सभी जानकारी दिया है। उम्मीद करता हूं बताई गई जानकारी से संतुष्ट होंगे। चैनल पर नए हैं तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलता हूं अगली वीडियो में और महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, अच्छे से रहिए, धन्यवाद।